चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, बातें कम काम ज्यादा। और ये बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने मार्क भी कर दिया। और देखो सीए में भी आया, आईसीडब्ल्यूए में भी आया, bcom में भी आया और bcom में भी आया, कितना कहाँ कहाँ नहीं आया ये क्वेश्चन। आप सोच सकते हो ये कितना फेमस क्वेश्चन है कि कोई इसे छोड़ ही नहीं रहा। एक ही लाइन काफी है ना। ओहो, और जितना फेमस उतना आसान, क्योंकि पेपर तो आसान आता है ना। सर्विस कॉस्ट शीट, इसको भी कॉस्ट शीट कहते हैं, कॉस्ट स्टेटमेंट भी कह देते हैं। क्वेश्चन समझा जाए, कहता है Prakash transport company has given route 20 kilometre. Okay, यानी एक जगह है और इस जगह की डिस्टेंस एक रूट है जिसका डिस्टेंस कितना है 20 kilometre. Long run the bus cost of the company some 50,000। और यहां पे हम एक बस खरीदना चाह रहे हैं जिस बस की कीमत कितनी है साहब 50,000। It has the insured 3% per annum. Okay, इसका इंश्योरेंस भी लगेगा और इंश्योरेंस कितना लगेगा इसका 3%। तो मैं साथ के साथ लिखता भी जाऊं, यहाँ पे कौन सा चार्ज होता है, फिक्स कॉस्ट या स्टैंडिंग चार्ज कह लो, स्टैंडिंग चार्ज, और नीचे लिख दो रनिंग चार्ज और running charge, standing charge, running charge. अब बच्चे कमेंट में बता दे फटाफट से, जल्दी जल्दी बताओ, इंश्योरेंस किसका पार्ट है, फिक्स चार्ज या रनिंग चार्ज, फटाफट बता दो। बुक ऑथर कौन सा है सर? बुक ऑथर बहुत सिंपल, महेश्वरी मित्तल। मैं बुक की फोटो भी दिखा दूं आपको, ये रही बुक, ये किसकी है? ये ऑनर्स वाले बच्चों की बुक की फोटो है। प्रोग्राम वाले की थोड़ी ग्रीन ग्रीन है। लीना ने जवाब दिया, निहाल ने जवाब दिया, सर फिक्स में डाल दो इसे। ओके ओके, फिक्स में डाल देते हैं। कौन सा कोर्स डालना है सर फिक्स में? फिक्स में डाल दो सर, डाल दो इंश्योरेंस। ऐसा ही आपको जवाब देते जाना है और कितना आएगा वो मैं बताऊंगा। 50,000 का 3% कितने होते हैं सर? सर 1500 होते हैं मात्र। आगे बढ़ जाओ अब।
कहता है and annual tax will be एक हजार। एनुअल टैक्स का मतलब टैक्स पता है क्या होता है? रोड टैक्स, वो वाला टैक्स मत समझ लेना, इनकम टैक्स। तो भैया रोड वोड पे चल रही है तो उसका टैक्स होगा एक हजार, तो ये भी किसमें जाना चाहिए टैक्स? बताओ बताओ, एनुअल टैक्स है तो ये भी यहीं का डाल देते हैं, एनुअल टैक्स है एक हजार। लेकिन कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये यहाँ नहीं, ये वेरिएबल में डालो, लेकिन इसको डाल देते हैं यहाँ, वहां भी जा सकता है। गराज का रेंट है सौ रुपए महीने का, कहाँ जाना चाहिए गराज रेंट बच्चे जल्दी बताओ, गराज रेंट कहाँ जाना चाहिए? स्टैंडिंग में जाएगा, फिक्स में जाएगा, स्टैंडिंग में जाएगा, तो garage rent, garage rent, garage rent कितने? सौ रुपए महीने का, बारह महीने काम चलेगा तो बारह सौ रुपए। एनुअल रिपेयर विल बी हजार रुपए। ओहो, एनुअल रिपेयर, तो रिपेयर तो यहां चला जाएगा हजार रुपए, ये लो एक हजार रुपए। And bus is like to to last for five year, और बस की लाइफ दे रखी है साहब, लाइफ दे रखी है, तो इसका डेप्रिसिएशन निकाल लोगे? डेप्रिसिएशन कैसे निकालोगे सर? पचास हजार है और लाइफ कितना है सर? पांच साल है। लाइफ कितना है? पांच साल है, तो कितनी डेप्रिसिएशन आ गई सर? दस हजार। ओहो, इतना सारा डेप्रिसिएशन। अभी इस पे हम डिस्कस करेंगे डेप्रिसिएशन वाले पार्ट पे, ठीक है, अभी डिस्कस कर लेंगे। कहता द ड्राइवर सैलरी डेढ़ सौ रुपए महीने का। अब बताओ ड्राइवर सैलरी, फटाफट बताओ ड्राइवर सैलरी। सर थोड़ा लेट हो गया हूं ज्वाइन करने में, कुछ नहीं कराया, कुछ भी नहीं गया, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, चिंता मत करिए। आप बताओ ड्राइवर सैलरी कहाँ जाएगा? स्टैंडिंग, फिक्स, मैं स्टैंडिंग लिख रहा हूं, देखो ड्राइवर। सर ड्राइवर सैलरी कितना बताया? डेढ़ सौ रुपये महीने का। तो सर पूरे साल का लो ना आप, तो पूरे साल का अठारह सौ रुपये, वेरी वेरी सिंपल। ओहो, इसके साथ कौन है? कंडक्टर भाई साहब, कहाँ जाएगा? और इसको सौ रुपये मिलते हैं। हमेशा याद रखना ड्राइवर थोड़ा महंगी सैलरी लेता है और कंडक्टर थोड़ा कम सैलरी लेता है हमारा। अच्छा, और मैंने ज्यादा ही कम कर दिया है। <laughs> आगे देखते हैं। एडिशन टेन परसेंट टेकिंग कमीशन। ओहो, कंडक्टर के देखो क्या कहता है कि भैया तेरे को हम कमीशन भी देंगे। कंडक्टर तुझे सिर्फ सैलरी नहीं मिलेगा, तुझे दस परसेंट कमीशन भी मिलेगा। यानी कंडक्टर भाई साहब को बोला मेरे पास जॉब कर, और जॉब करने पे तुझे क्या देंगे? सैलरी देंगे। कितना देंगे? सौ रुपये महीना। कंडक्टर ने बोला नहीं हम नहीं करेंगे। मैंने बोला कोई बात नहीं, अब तेरे को दस परसेंट कमीशन भी देंगे।
और किस पे? टेकिंग पे। टेकिंग का मतलब होता है सेल। टेकिंग का मतलब क्या होता है? टेकिंग का मतलब क्या होता है? टेकिंग का मतलब क्या होता है? सेल पे। तो आपको तेरे को कमीशन देंगे, किस पे देंगे भाई साहब? टेकिंग। टेकिंग का मतलब क्या? सेल। अब कंडक्टर रुक जाएगा, ठीक है भाई इसके साथ कमीशन भी मिलेगा, लेकिन कमीशन तो हमारा वेरिएबल हो जाएगा एक तरीके से, सोचो आप, क्योंकि जितना सेल उतना तो कमीशन। जब तक हमें पूरा ये नहीं पता चलेगा कि पूरे साल में कितने का सेल हुआ है, तो तब तक हम इसका कमीशन निकाल नहीं पाएंगे। समझ रहे हो बात मेरी? क्योंकि सेल्स पे है, और सेल कब पता चलेगा? जब सबको जोड़ेंगे, प्रॉफिट जोड़ेंगे, तभी तो सेल पता चलेगा, फिर कमीशन निकाल पाएंगे हम। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसी की वजह से आज मुझे ये क्वेश्चन कराना है। To be share by the driver and conductor. ओहो भाई तेरे को नहीं मिलेगा अकेला, तेरे साथ एक और आ जाएगा। कौन आ जाएगा? ड्राइवर। आधा आधा वन इज टू वन के रेशियो में दोनों को बांट देंगे, जो भी कमीशन बनता है लास्ट में। समझ में आई बात आपको? यानी मान लो 2000 कमीशन बना, एक ये ले लेगा, एक वो ले लेगा, ठीक है। आगे कहता है कॉस्ट ऑफ स्टेशनरी पचास रुपए महीने की है। स्टेशनरी का खर्चा, आप भैया स्टेशनरी यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, आपकी इच्छा जहां मर्जी डालिए। तो मैं स्टेशनरी इधर डालू किधर डालू बताओ? स्टेशनरी कहीं भी हो सकता है, तो बताओ स्टेशनरी कहां डालूं? आप जहां बोलोगे मैं वहां डाल दूंगा। फिक्स भी हो सकता है, वेरिएबल भी हो सकता है। तो फिक्स डाल दें, क्योंकि बोला है फिक्स पचास रुपए महीने का है, तो चलो पचास रुपए महीने का इंटू में बारह कितने हो गए? छह सौ। इसको थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा नीचे। इसके बाद मैनेजर कम अकाउंटेंट, ओहो एक मैनेजर भी रखा जिसकी साढ़े तीन सौ रुपए महीने की उसकी भी सैलरी है। कितना खर्चा होता है देखो, एक और सैलरी आ गया किसकी? वो मैनेजर भी अकाउंटेंट भी है, उसकी सैलरी बड़ी ज्यादा दे रखी है भाई, ड्राइवर से ज्यादा सैलरी। देख लो अकाउंटेंट की हमेशा ज्यादा सैलरी होती है, आपको भी अगर ध्यान से पढ़ोगे तभी ज्यादा मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी भाई। पेट्रोल एंड ऑयल पच्चीस रुपए पर सौ किलोमीटर। कहता है कि तुम यहां पे गाड़ी लो और गाड़ी को लेके आप चलो, कहां चलो सर? बीस किलोमीटर, चालीस किलोमीटर, साठ किलोमीटर, अस्सी किलोमीटर, और ये हो गया हमारा सौ। जैसे ही सौ किलोमीटर गाड़ी चलेगी तुम्हारी, इसके अंदर जाके पेट्रोल डलवा लो। कितने का पेट्रोल डलवा लो? पच्चीस रुपए का डलवा लो, ठीक है ना।
तो सस्ता मत समझना, पुराना क्वेश्चन है इसलिए दिख रहा है आपको। अब देखो कब आया हुआ है, 2008 में आया हुआ है, तब तो 25-30 रुपए पेट्रोल था, तब थोड़ी ना आपका ऐसे था कि डेढ़ सौ, सौ रुपए, एक सौ दो रुपए पेट्रोल है। तो आप क्वेश्चन को ये मत देखना कि भाई 25, और पहले एक लीटर में चल जाता होगा। तो भैया जो गाड़ी है वो 100 किलोमीटर चलेगा तो कितने रुपए का पेट्रोल खर्चा होगा? मात्र 25 रुपए का। पहले तो भैया पुराने समय में सामान बहुत सस्ता था और ओरिजिनल भी था, अब तो भैया सामान नकली और महंगा भी। The bus 3 trip carry average 40 passenger each trip. कहता है भैया बस को 3 राउंड ट्रिप मारेगा। राउंड ट्रिप का मतलब जाना आना जाना आना जाना आना, 3 बार। कहता है the bus will make 3 round trip carry on average 40 passenger को लेके जाता है और लेके आता है ईच। लेकिन क्वेश्चन में ये तो बता भाई, तू एक दिन में कर रहा है या 6 महीने में 3 ट्रिप कर रहा है? अज्यूम 15% प्रॉफिट लेंगे टेकिंग का। टेकिंग मतलब क्या बताया बताओ जल्दी कमेंट में बताओ, टेकिंग का मतलब क्या बताया। तो ये किसके ऊपर कमीशन ले रहा है? सेल्स के ऊपर कमीशन ले रहा है। सारा चक्कर यही है, सब किसी को सेल पे ही चाहिए। तो बोलता है भैया प्रॉफिट, जो कमीशन बोल दिया प्रॉफिट 15%। Calculate the bus fare charge each passenger, बताओ हर एक पैसेंजर से कितना लिया जाएगा ये बताओ। This bus will be run on an average 25 दिन इन अ मंथ, एक महीने में सिंपल 25 दिन चलेगा। और ये सब खर्चे मंथली थे या एनुअल? एनुअल थे। तो मेरी समझदारी तो यही कहता है इसको मंथली कर दो, है ना, तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। नहीं तो बस को फिर हमें सारा राउंड ट्रिप को क्या करना पड़ेगा, एनुअल करना पड़ेगा, क्योंकि महीने में कितने दिन, 25, फिर हमें 12 से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। कोई बात नहीं, आंसर वही रहेगा, आंसर थोड़ी ना बदल जाएगा हमारा। तो इसका मतलब भैया हमारा डेली बस कितने ट्रिप मार रहा है, 3। कितने ट्रिप मार रहा है, 3 राउंड ट्रिप। अगर ट्रिप भी बोल देता समझ जाता, राउंड को ही बोलते हैं। तो यानी एक दिन में बस कितना चल रहा है, 20 किलो, 20 किलो, 40 हो गए, एक ट्रिप हो गया। 20 किलो 20 किलो कितने हो गए, 40, दो ट्रिप हो गया। 20 किलो 20 किलो 40, कितने ट्रिप हो गए हैं, 300। हाँ तो 3 ट्रिप कितने हो गए, 120। यानी एक दिन में हमारा बस वन डे में कितने किलोमीटर चल रहा है, 120। सब इसी से एग्री करते हैं, जल्दी जल्दी कमेंट में भी बता दीजिए, क्या हमारा एक दिन में बस 120 किलोमीटर चल रहा है? हर किसी को एग्री है? बच्चों ने बता भी दिया, हाँ सर ठीक है पता है। अब इसके बाद अगले मल्टीप्लाई, कितने पैसेंजर लेके चलोगे भाई? भैया 40 से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको पता चल जाएगा पैसेंजर किलोमीटर, ये कितने टाइम का पैसेंजर किलोमीटर है, एक दिन का। महीने में कितनी बार चलेगा सर? महीने में भैया 25 चलेगा। अब बताओ ये कितने दिन का हिसाब बन गया? एक महीने का। 25 दिन चलेगा, 25 दिन बोल लो या कितने महीने का? लेकिन सर आप तो कह रहे हो सारा डेटा साल का है, तो इसको और किससे गुणा कर दो? 12 से। किससे गुणा कर दो? ये क्या हो गया? पैसेंजर किलोमीटर, जिससे टोटल खर्चे को डिवाइड करना होगा। समझे बात आप? थोड़ा सा यहाँ खिचपिच हो गया है, इस कंडक्टर ड्राइवर को खत्म करें। मेरा पता है क्या मन कर रहा है? मेरा मन कर रहा है यार इसको ना 12 से डिवाइड करके एक ही महीने का कर दो, छोटा सा कैलकुलेशन हो सकता है, है ना? अब बताओ 12 से डिवाइड करें या ऐसे ही चलने दे? चलने दे, चलो चलने देते हैं। 12 से डिवाइड करके घर पे आप प्रैक्टिस करना। तो अब टोटल पैसेंजर किलोमीटर अगर मैं आपसे पूछूं तो क्या आएगा? टोटल ये passenger kilometre, total passenger kilometre, total passenger kilometre बताओ कितना आएगा? मल्टीप्लाई करो, गुणा भाग करो जल्दी। कैलकुलेटर एग्जाम में अलाउड है, सभी बच्चे ले जा सकते हैं, तो कैलकुलेटर निकाल के कैलकुलेटर कर सकते हैं। मोबाइल बिल्कुल अलाउड नहीं है तो मोबाइल पे ना करें। तो चौदह लाख चालीस हजार क्या था? नहीं, चौदह लाख चालीस हजार ये पैसेंजर किलोमीटर है। तो भैया पैसेंजर किलोमीटर तो टोटल खर्चे को डिवाइड करने के लिए यूज होता है। और अब पेट्रोल डालना है, क्या डालना है? और भैया पेट्रोल कहता है कि 100 किलोमीटर चलाओ 25 रुपए खर्चो। तो हम पहले टोटल किलोमीटर निकाल लें। ये पैसेंजर किलोमीटर है, अब टोटल किलोमीटर क्या होगा सर? 120 एक दिन में, खाली बस चलाना है, पैसेंजर थोड़ी बिठाना है अभी। और कितने दिन और कितने महीने, ये हो गए हमारे इतने किलोमीटर। खर्चा कितना आएगा और कितने किलोमीटर के, तो 100 से डिवाइड कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा ना कि कितने किलोमीटर बन रहे हैं। समझे बात? तो 120 इंटू पच्चीस इंटू बारह इंटू पच्चीस डिवाइडेड बाई सौ डिवाइडेड बाई एक बार और दस, नौ हजार। और डेप्रीशिएशन साहब क्वेश्चन में है दस हजार। चलिए समझ में आया यहां तक? बुक के आंसर को बच्चे मैच करते हैं, मैं सलाह दूंगा कि लास्ट में मैच करिएगा, क्योंकि बुक वालों मंथली कर देते हैं, हम जैसे मर्जी कर लें। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, जैसे मर्जी कर लो, लास्ट में आंसर मैच हो जाएगा। जैसे मर्जी का मतलब नहीं कुछ भी लिख दो, करेक्ट है।
ये अच्छा नहीं, हटा दे इसको, कंफ्यूजन दूर। अब ये क्या है, इसका बराबर ही बताओ मुझे, ये बताओ क्या है। 120 इंटू में 25 इंटू में 12, ये क्या है? इतने किलोमीटर चलेंगे, कितने किलोमीटर चलेंगे? 36,000 किलोमीटर पूरे साल में बस चलेगा। कितने किलोमीटर? अगर मैं डिवाइड 100 कर दूं इसको तो हमें पता चल जाएगा 100 100 के कितने बार हो जाएंगे। और एक किलोमीटर 100 किलोमीटर के मैं कितने चार्ज करूंगा, तो मैं गुणा में क्या कर दूं? समझ में आ गई बात आपको? वही आना है, बस मैंने कैलकुलेशन थोड़ी बदल दी। यस सर। अब बताओ, अब बताओ, मैंने ये थोड़ा सा चेंज कर दिया फिर से पच्चीस, पच्चीस रुपए और 100। अब टोटल खर्चा इसका ले लें, टोटल खर्चा सर 120 कैसा है? हे भगवान 120। अरे भैया एक दिन में 3 बार जाएंगे आएंगे, एक बार गए 40 किलोमीटर, वापस आए 40 किलोमीटर, 80 किलोमीटर, एक बार में 3 बार में। गलत बता दिया क्या? नहीं नहीं 20 किलोमीटर है, मैंने 40 ले लिया, आप सब मुझे भी गलत करा देते हो। 20 और 20, एक बार में 40, तीन बार में 40 इंटू में 3, 120, तो वो 120। ये है सर एक दिन का ट्रिप, ये है सर 25 दिन और ये है 12 महीने। साल में 36,000 किलोमीटर चलेगा हमारा। डेप्रीशिएशन नहीं लिया आपने? जी ले लिया है। डेप्रीशिएशन को मैं शॉर्टकट में लिखता हूं डीईपी, तो समझ जाओ यही ये क्या है, डेप्रीशिएशन। और डेप्रीशिएशन यहां निकाल के दिखा दिया क्योंकि 5 साल इसकी लाइफ थी। बताइए सर यहां तक किसी बच्चे को डाउट, क्योंकि अब इसके बाद मेन काम स्टार्ट होने वाला है। यहां तक तो एकदम बच्चों वाला काम चल रहा था। 3 ट्रिप के 120। हाँ मोनू बिल्कुल सही बोल रहे हो, ये मोनू वही है जो ऑफलाइन में आता था, जो हमेशा लेट आता था क्लास में। हाँ मृत्युंजय <laughs> आज तक क्लास में टाइम पे इसकी घड़ी चली ही नहीं है लगता है, और एक्सीडेंट का तो इसने लाइन लगा दिया है। <laughs> क्लियर है? चलो चलो बताओ बताओ बताओ।
नाम पे लिख रहा है मोनू मतलब मृत्युंजय। <laughs> यहां तक सभी बच्चों को क्लियर है, आगे बढ़ा जाए? जी सर यहां तक क्लियर है सर। अब ये टोटल हो गया, इसको भी टोटल करें। अब अगर इसको मैं टोटल कर दूं, आप ईमानदारी से बताना, इसका टोटल पहले कर दूं मैं, सही से निकाला ना। अब अगर मैं इसको टोटल करूं, अब थोड़ा सा मुझे साइज ना रिड्यूस करना पड़ेगा, थोड़ा ज्यादा समझाना है इसलिए। अगर मैं इसको रिड्यूस करूं, क्या ये और प्लस ये, अगर मैं ए प्लस बी कर दूं तो इसको क्या नाम दूं? यही होता है ना, ए और बी को जोड़ देते हैं तो क्या बनता है? जल्दी जल्दी कमेंट में बता दो, मैंने लिखा है, सब बच्चों को समझ में आ रहा है कि भैया दोनों को जोड़ दो क्या आ जाएगा? दोनों को जोड़ दोगे क्या आएगा? सर दोबारा बता दो, क्या बताना है वर्षा, एक बार आप बता दो क्या बताइए। मुझे टोटल कॉस्ट जानना है तो मैं ए का टोटल और बी का टोटल दोनों को जोड़ देते हैं तो ये आ जाता है टोटल कॉस्ट, बिल्कुल सही टोटल कॉस्ट। लेकिन ये क्या, यहां पे अभी कमीशन, जब तक कमीशन नहीं आएगा तो टोटल कॉस्ट निकलेगा या नहीं निकलेगा? ये तो टेंशन है। टेकिंग पे तो अभी शुरू भी नहीं किया, अभी बताएंगे दोबारा कैसे बताएंगे, एक बार तो शुरू करने दो टेकिंग को। तो यानी कमीशन, कमीशन सर नहीं पता है, कमीशन और टोटल कॉस्ट में क्या जोड़ेंगे? प्रॉफिट। तो क्या आ जाएगा हमारा, जिसको सेल्स बोल लो नॉर्मल भाषा में और नॉर्मल इसमें टेकिंग। लेकिन ये तब तक नहीं आएगा जब तक आपको, यानी दो चीजें मिसिंग है, ध्यान देना, यानी आपको यहां पहुंचना है टेकिंग पे, क्योंकि जब तक टेकिंग नहीं पता चलेगा तो क्या कमीशन निकाल लोगे, तो क्या प्रॉफिट निकाल लोगे? बोल रहा भैया ये बताओ, ये बताओ, पहले ये बताओ, जब तक ये नहीं बताओगे तो हमें नहीं पता चलेगा, हमें नहीं पता चलेगा। मैंने बोला भैया तेरे को तब तक नहीं बता सकते जब तक ये दोनों नहीं पता चल जाए। समझ में आया? तो हम एक काम करते हैं ना, इसको मान लेते हैं तू भैया जो समझ में नहीं आता उसको क्या मान लिया, एक्स। तो ये एक्स का कितने परसेंट होगा? एक्स का पंद्रह परसेंट। और ये एक्स का कितना होगा?
मैं सिंपल से समझाना चाह रहा हूं, अगर मान लो, ये बताओ हटा दो इसको, मैं थोड़ा लंबे तरीके से भी बता दूंगा, शॉर्टकट से भी बता दूंगा। अगर मैं इसको x मान लूं तो प्रॉफिट x का 15% है, तो ये कितना हो जाएगा, कलर बदल दो सर, कलर बदल दो, समझ में आएगा जल्दी। तो प्रॉफिट कितना होगा x का 15%, तो ये आ जाएगा 15x डिवाइडेड बाय, तो सर ये क्या आ जाएगा, सर ये आ जाएगा द, कितना था कमीशन 10%, तो ये आ जाएगा, एक बार ध्यान से देखो, हम इसको दूसरे तरीके से सोचने का बताऊं, थोड़ा सा फास्ट सोचने वाला तरीका, कि भैया इसमें ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो ये 100% है, इसमें ये भी नहीं है, इसमें ये भी नहीं है, यानी ये वाला जो होगा वो कितने परसेंट के बराबर होगा, 75% के बराबर। अगर 75% डिवाइड कर दें और इनटू में सबको मल्टीप्लाई कर दें तो फटाफट से सब निकल सकता है, लेकिन पहले लॉन्ग मेथड, समझ रहे हो? जिसको समझना होगा 75% मैंने क्या बोला वो समझ भी गया। अब हम इसका टोटल करें बी का, बी का टोटल क्या होगा, 10 9 19 और एक 20, यानी ये हो जाएगा सर 20,000 प्लस एक्स बाई टेन, है कि नहीं, एक्स बाय टेन ही होगा ना ये, हाँ तो एक जीरो काट दो ना <laughs> ठीक है ना। इसके बाद ये हमारा टोटल के इक्वल हो गया, यानी अगर मैं बोलूं आपसे इक्वेशन बनाऊं आपके लिए, इक्वेशन थोड़ा इधर करें इसको, आपके लिए इक्वेशन बनाता हूं। इक्वेशन क्या बनेगा, x is equal to क्या हो जाएगा हमारा, ये दोनों जुड़ जाएगा ना, कॉस्ट 11 और 20, यह ध्यान देना 11 और 20, a plus B, A plus B क्या बन रहा है, 11 और 20, इकतीस पांच सौ प्लस एक्स बाई टेन, यानी x is equal to इकतीस पांच सौ प्लस एक्स बाई टेन और प्लस इसमें प्रॉफिट जोड़ दो, यानी फिफ्टीन एक्स बाई हंड्रेड। तो सर मैं एक बार ब्रैकेट करके समझा भी दूं, ये क्या है सर, ये है साहब कॉस्ट। तो सर ये क्या है सर, ये है साहब प्रॉफिट। ओके, तो सर ये क्या है सर, ये है सर सेल। और सेल का फॉर्मूला आपको अच्छे से पता है, जो बचपन में भी सीखा है आपने, कि sales is equal to cost plus में, यही सीखा है, वही इक्वेशन बनाया है।
पहले ये देखो, ये इक्वेशन देख लो सभी बच्चे आराम से देखो इक्वेशन, कोई जल्दबाजी नहीं है। आप बोलोगे सर ये इक्वेशन तो बचपन वाला ही है, तो फिर आगे बढ़ जाएंगे। अगर बोलोगे सर ये इक्वेशन बहुत मुश्किल लग रहा है तो इसका कोई फिर सोचेंगे क्या करना है। पंद्रह परसेंट कहां से आया? बच्चे पूछ रहे हैं सर पंद्रह परसेंट नजर नहीं आ रहा, आप कहां कहां से ले रहे हो परसेंटेज ये बता दो। पंद्रह परसेंट दिख क्यों नहीं रहा हमें? आपको दिखेगा तब ना, जब मैं सर्कल लगाता हूं तो ध्यान दो। ये रहा पंद्रह परसेंट, ये रहा, ये रहा, किताब भी लो, और ये रहा दस परसेंट, कहाँ गया मुझे भी नहीं दिख रहा, ये रहा दस परसेंट। इसमें हाँ या ना भरो आप, तब आगे बढ़ूंगा। पता चले मैंने सब कुछ कर दिया और उसके बाद बोलो समझ में नहीं आया। सर स्टैंडिंग चार्ज नहीं लेंगे टोटल कॉस्ट में। अरे बच्चे कितने समझदार हैं। ए का टोटल ग्यारह पांच सौ, बी का टोटल बीस प्लस में एक्स बाय टेन, ये हो गया टोटल कॉस्ट। अब इन दोनों को जोड़ दो, टोटल कॉस्ट यही तो लिया इकतीस पांच सौ। देखो सर समझ नहीं आया इक्वेशन, मंतशा का कहना है सर समझ नहीं आया इक्वेशन। मैंने सेल्स को क्या माना एक्स, सेल्स को क्या माना एक्स। एक बार फिर मिटा देते हैं, बच्चे बोल रहे हैं समझ नहीं आ रहा तो ये लो। आज आपको नौ बजे तक पढ़ने का मन कर रहा है, कोई बात नहीं, सारा मिटा दे या सिर्फ इतना ही मिटाए? चलो जी, अगर बोलते हो सारा मिटाने तो सारा मिटा देते हैं। ये टोटल बी, अब बी में कमीशन नहीं पता तो मैंने मान लिया सेल्स। भैया सेल्स भी नहीं पता क्योंकि कमीशन कह रहा है सेल्स का है, कमीशन भैया कहता है किस पे, सेल्स पे, तो नहीं पता तो इसको एक्स मान लो। अब कमीशन निकल जाएगा, कितने परसेंट है, दस परसेंट, तो एक्स इंटू में दस बटे में सौ, तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा एक्स बाई टेन। तो ये टोटल कॉस्ट तो जोड़ ही सकते हो इनको करके, तो जोड़ लो ना, दस और एक ग्यारह, सॉरी दस उन्नीस और एक बीस, तो ये आ गया बीस के प्लस में एक्स बाय टेन। सर अब प्रॉफिट, ये दिख ही नहीं रहा किसी को। सर अब प्रॉफिट, बोला प्रॉफिट भी नहीं पता सर, प्रॉफिट इसका कितने परसेंट, पंद्रह परसेंट, तो भैया एक्स पंद्रह एक्स हो जाएगा क्योंकि काट पीट कर नहीं रहा तो मैं इसको पंद्रह एक्स से लिख देता हूं, पंद्रह एक्स डिवाइडेड बाय सौ। ओहो, अब टोटल कॉस्ट क्या होगा, एक ये वाला कॉस्ट और एक ये वाला कॉस्ट, दोनों को जोड़ दो तो A plus B is equal to T C, तो ए हो जाएगा हमारा ग्यारह पाँच सौ प्लस में बीस हजार और प्लस में एक्स बाय टेन टीसी, तो टीसी आ गया इकतीस हजार पाँच सौ plus X by ten is equal to TC. और सेल्स क्या होता है sir? Sales is equal to TC plus में प्रॉफिट, यानी कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट। सेल्स को क्या माना है सर? एक्स माना है। टीसी के जगह टीसी रखा है, प्रॉफिट के जगह पे प्रॉफिट रखा है, ये रहा ना प्रॉफिट माना है। अब बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अब बताओ समझ में आया नहीं आया? सर क्वेश्चन थोड़ा समझ नहीं आ रहा है। <laughs> जब ये बच्चे बोलते हैं ना थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है, अब कितने समझ में नहीं आ रहा बताओ, कितने प्रतिशत समझ में नहीं आ रहा है बताइए। जी हाँ सर, मेथड से समझा दो, इजी मेथड से। अरे भैया इजी, इससे इजी कुछ भी नहीं है। एक बार पूरा रीड कर दो। बच्चे कह रहे हैं सर एक बार क्वेश्चंस रीड करो, क्वेश्चन रीड करें एक शब्द। चलो ये सब छुपा दें, ये सब नहीं दिखा रहे अब आपको, ठीक है। अरे ये तो ऊपर आ गया, आज क्वेश्चन दिखा दे पहले इनको टॉप लेयर पे, अब नहीं दिखेगा। ये लो, क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ो। कहता है Prakash transport company has given 20 kilometre का रूट है, यानी साहब जो हमारा आने जाने का चर्चा चल रहा है इसकी डिस्टेंस 20 किलोमीटर है। दिखेगा नहीं, मैं बताते जा रहा हूं। द बस का कॉस्ट है पचास हजार और इस बस की कीमत कितनी है? पचास हजार रुपए कीमत है। क्यों दे रहे हो भाई, कीमत का क्या करेंगे, डेप निकालने के काम आएगा। इंश्योरेंस तीन परसेंट लगेगा कॉस्ट का, कॉस्ट का इंश्योरेंस। तो फटाफट से देखिए मैंने कॉस्ट का इंश्योरेंस स्टैंडिंग में डाल लिया। एंड एनुअल टैक्स लगेगा हजार रुपए, एनुअल है तो इसलिए फटाफट देखिए मैंने टैक्स भी लिख लिया हजार रुपए। और गैराज का रेंट लगेगा सौ रुपए महीने, क्योंकि हम एनुअल चल रहे हैं तो मैंने बारह से मल्टीप्लाई करके इसको कर लिया एक साल का। कहता है भैया इसका लास्ट दस पांच साल है, इसकी जीवन ही पांच साल है, तो एक साल का डेप्रीशिएशन आ गया दस हजार रुपए। तो ये लो मैंने डेप्रीशिएशन भी लिख लिया कितना, दस हजार रुपए। चेक करते जाना आमने सामने।
कहता है भैया ड्राइवर को सैलरी दो ना डेढ़ सौ रुपए, मैंने कोई बात नहीं ड्राइवर की ये रही सैलरी डेढ़ सौ बारह से मल्टीप्लाई कर दिया। बोलता है कंडक्टर को भी दो ना सैलरी सौ रुपए, मैंने बोला कोई बात नहीं कंडक्टर को सैलरी भी दे दिया सौ रुपए के हिसाब से बारह महीने। अब बोलता है भैया दोनों को दस परसेंट का कमीशन दो, टेकिंग का मतलब सेल का दोनों को कमीशन दो, दस परसेंट का कमीशन दो और सेल पे कमीशन दो, और ड्राइवर कंडक्टर दोनों आपस में बांट लेंगे बराबर, तो भैया सेल पता होगा तब ना तेरे को कमीशन देंगे, तो बाद में कमीशन को मैंने नीचे डाल दिया। कहता है स्टेशनरी का खर्चा जी पचास रुपए का आता है, पचास रुपए महीने का, तो स्टेशनरी फिक्स में डाल के बारह से इंटू करके छह सौ। मैनेजर की साढ़े तीन सौ रुपए मैनेजर का सैलरी डाल दिया मैंने यहाँ पे। पेट्रोल का खर्चा बोलता है पच्चीस रुपए हंड्रेड किलोमीटर, जैसे सौ किलोमीटर गाड़ी चलेगी पच्चीस रुपए का पेट्रोल डलवाना है, तो हमारा गाड़ी कितना चला टोटल, बस जो चला वो छत्तीस हजार किलोमीटर चला, तो सौ सौ किलोमीटर अगर देखें तो डिवाइड सौ से कर दिया और इंटू पच्चीस, तो हमारा पेट्रोल का खर्चा आ गया पूरे साल का। कहता है तीन ट्रिप लेगा साल में ये आने जाने में, तो तीन ट्रिप का मतलब जाना आना एक बार अस्सी किलोमीटर, जाना आना कितने चालीस किलोमीटर, और इंटू में तीन कर दो तो कितने आ गए एक सौ बीस, कितने हो गए एक सौ बीस। आगे कहता है कि भैया ये पंद्रह परसेंट प्रॉफिट भी टेकिंग का, यानी हमारा जो प्रॉफिट होगा वो पंद्रह परसेंट टेकिंग ऑफ टाइम का होगा। Calculate the bus fare calculate करना है भैया बस का किराया कितना लोगे, एक पैसेंजर से कितना वसूल हो गए ये बता दो, ये कह रहा है क्वेश्चन। और महीने में बस चलता है टोटल कितने दिन, पच्चीस दिन, तो हालांकि महीने का भी हो सकता था लेकिन मैंने इसको निकाल दिया पूरे सौ दिन का। कब का निकाल दिया पूरे सौ दिन का। चलो हटा देते हैं इसको, मेरे हिसाब से क्वेश्चन दिख गया आपको, अब क्वेश्चन को हटा दिया जाए, हटा दिया जाए। अब बताओ थोड़ा समझ में आया? ये लो आपको सारी कहानी फिर से दिखा दी, क्या समझ में आ गया? सर सेल्स का फॉर्मूले में इक्वेशन डाला है बस, बिल्कुल। फिफ्टीन एक्स वाला बता दो, फिफ्टीन एक्स, एक्स मतलब देखो ये सेल्स हमारा एक्स है, समझना, सेल्स हमारा एक्स है, ठीक है, तो ये वाला तो पता ही चल गया। और प्रॉफिट कहता है सेल्स का पंद्रह परसेंट, तो सेल्स का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो आपको पंद्रह और इनटू में एक्स और पंद्रह परसेंट अगर निकालोगे तो ये पंद्रह एक्स ही हो जाएगा ना, तो ये पंद्रह एक्स ही हो जाएगा ना। बताओ फिर मैं मिटाऊं इसको, बताइए फटाफट, क्लियर है ये?
ओके, और बताइए क्लियर है कि नहीं है? फिर मैंने मिटा दिया, ये लो, ऑल क्लियर। और भी बता दो भाई बच्चों, सभी बच्चे सोच रहे हैं कि आंसर कैसे निकलेगा। क्लियर है। अब इसको सॉल्व करना कितना मुश्किल है आपके लिए ये बताओ सर। सॉल्व करना, एक्स एक्स वाला एक तरफ, बिना एक्स वाला एक तरफ, ये तो बचपन में सीखा था। तो एक्स माइनस एक्स बाय और माइनस पंद्रह एक्स बाय और इज इक्वल टू इकतीस। इसको सॉल्व करो तो एलसीएम ले लो, तो ये आ गया हंड्रेड एक्स माइनस में ये आ गया दस एक्स माइनस में ये रह गया पंद्रह एक्स और डिवाइडेड बाय हंड्रेड तो रहेगा ही रहेगा, इज इक्वल टू इकतीस पाँच सौ। हंड्रेड से मल्टीप्लाई और सबको सॉल्व कर दो तो सेवेंटी फाइव आ गया ना, उसी जगह जहां मैं लाना चाह रहा था वहीं आ गया। इज इक्वल टू इकतीस, सौ से मल्टीप्लाई करो, पिछहत्तर से डिवाइड करो, तो साहब ये बयालीस हजार आ गया। ये क्या आ गया? तो बयालीस हजार क्या आया है? एक्स आया है। तो अब मैं इसको मिटा दूं यहां से एक्स को, सर ये कितना आया? अब इसको जगह पे ओरिजिनल वैल्यू डाल दें सर बयालीस हजार। ओके, तो प्रॉफिट कितना आएगा इसका? पंद्रह परसेंट, बयालीस हजार का पंद्रह परसेंट। सर हम एग्जाम में भी ऐसे करेंगे जी, इस क्वेश्चन को दो बार करेंगे आप एग्जाम में। तिरसठ सौ। सर कमीशन दस परसेंट, ये भी निकाल लो। ओके, अब टोटल कॉस्ट अब ऐसे ही बता देते हैं, ये चौबीस दो सौ। अब सब कुछ एकदम परफेक्ट बन गया, चौबीस दो सौ। यहां तक क्लियर है। अब हमारा क्या निकल गया? टोटल सेल्स। बोलता है भैया एक पैसेंजर से बताओ एक किलोमीटर का कितना रुपया चार्ज करोगे? तो मैंने बोला भैया टोटल पैसेंजर किलोमीटर ये है और हम सेल इतने का करेंगे, तो एक पैसेंजर से पता करके बताते हैं। अभी रुको, एक पैसेंजर से पता करके बताते हैं। तो यहां आ जाएगा पर passenger, passenger kilometre is equal to बयालीस हजार डिवाइडेड बाय चौदह, बड़ा कम रुपए ले रहे हैं, zero point zero two nine, zero point zero two nine. आप चाहो तो इसको थ्री जीरो भी कह सकते हो, ठीक है। बुक में थ्री जीरो ही कर रखा है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री कर रखा है, टू नाइन आया है एक्चुअल।
हाँ sales is equal to total cost plus profit ही लगाया है। अब सर इसको एक शॉर्टकट भी कर सकते थे, जिसको मैंने बताया भी कि आपको जो मिल रहा था ना यहाँ पे कॉस्ट, इसको हमने एक्सलेट किया था, यानी सिंपल सी बात है जो हमें कॉस्ट मिल रहा था बिना इसको माने हुए। आप लॉन्ग कट समझ में आ गया तो इसी से कर लो, शॉर्टकट में फिर कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ। पहले बताओ ये समझ में आ गया, शॉर्टकट अभी नहीं बताएंगे, शॉर्टकट बाद में बताएंगे, आपको ढूंढ के आना है शॉर्टकट इसका। इसको मंथली से आपको करना है और बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है ये और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये।